स्वाद का अनोखा संगम आज बनाते हैं बिहार के गांव का खास Adauri Aalu aur Baingan ki Sabji, जो एक बार खाएंगे बार बार बनाएंगे। घर का स्वाद एकदम नया अंदाज। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पे एक बैंगन लिया हूँ और इसको पीस में कट लगा देंगे, अच्छी तरह से धो लिया हूँ और पीस में छोटे-छोटे कट लगाएंगे ताकि ये अच्छी तरह से गल जाए। फिर मैंने यहाँ पे दो आलू लिया है, आलू को भी हम लोग सेम साइज़ में कट लगा देंगे और फिर इसको अच्छी तरह से हम लोग धो लेंगे। धो के फिर कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है। अब इसमें हम लोग डालेंगे अदौरी। अदौरी को यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे दो मिनट के लिए, ताकि इसमें से अच्छी खुशबू आए और स्वाद आए। तो दो मिनट हो गया, इसको अब निकाल लेंगे। फिर मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाल दिया है। फिर इसमें डालेंगे हम लोग फ़ोरन। तो फ़ोरन में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मेथी दाना डाला हूँ गोटा। फिर यहाँ पे थोड़ा सा गोटा जीरा डाला हूँ और चार से पाँच लहसुन का कलिया छोड़ा के इसको काट के डाल देंगे ताकि इससे अच्छी खुशबू आए और लहसुन डालने से एक अच्छी खुशबू आता है, स्वाद आता है हमारे सब्जी में। तो इसको थोड़ा देर फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सा कलर चेंज होने तक लहसुन का। फिर इसमें हम लोग हरा मिर्चा डाला है, दो हरा मिर्चा मैंने काट के डाल दिया है। तो मिर्चा को एक मिनट जैसे फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम लोग एक मीडियम साइज़ प्याज काट के डाल देंगे और प्याज को अच्छी तरह से भून लेंगे दो से तीन मिनट ताकि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो अदौरी और आलू बैंगन का सब्ज़ी खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है और ये सब्ज़ी अगर बनाएंगे तो आप चिकन मछली जो भी है आप नॉनवेज खाना भूल जाएंगे, क्योंकि इसका बहुत अच्छा स्वाद होता है। फिर इसमें हम लोग सब्ज़ी मिला दिए हैं और सब्ज़ी मिलाने के बाद इसको थोड़ा सा भून लेंगे और सब्ज़ी को थोड़ा सा नरम होने तक हम लोग को भूनना है दो से तीन मिनट। तो आपको अ, अदौरी कौन सा सब्ज़ी में डाल के खाना पसंद है और आप कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं हमें कमेंट करके बताएं। आप अदौरी का सब्ज़ी कभी खाए हैं कि नहीं। फिर यहाँ पे मैंने दो टमाटर डाला हुआ है कटा हुआ, ताकि इससे थोड़ा सा खट्टापन आए सब्ज़ी में। सब्ज़ी को यहाँ पे तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लेना है अच्छी तरह से, ताकि इसमें से थोड़ा सा पानी छोड़ना शुरू कर दे। और यहाँ पे ढक के दो मिनट तक मैंने और फ्रा बना लिया, इसको फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम लोग मिलाएंगे मसाला। तो मसाले में हमने मिलाएंगे, अ, एक चम्मच धनिया पाउडर, फिर एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच मिर्चा पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिला के, और फिर इसमें हम लोग, अ, डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक, अ, स्वाद अनुसार डालें। तो मैं यहाँ पे नमक डालने के बाद इसको थोड़ा सा चला दूंगा और देखिए सब्ज़ी गलना शुरू हो गया है और ये सब्ज़ी से थोड़ा-थोड़ा पानी छोड़ना शुरू हो गया है। और अभी नमक डाले हैं तो थोड़ा सा और पानी छोड़ेगा इसमें से।
तो ये रेसिपी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Adauri Aalu aur Baingan ka Sabji सबसे ज़्यादा बिहार और यूपी में बनता है और ये अदौरी जो है आप स्टोर करके भी रख सकते हैं दो तीन महीना के लिए। और अदौरी बनाना बहुत ही इजी है, ये दाल से बनता है और इसमें प्याज और बाकी मसाले मिलाकर इसको बनाते हैं और धूप में सुखा के इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी डाला हूँ, पानी डाल के इसको अच्छी तरह से अब भून लेंगे। वीडियो थोड़ा सा लंबा है बट आपको प्रोसेस पूरा स्टेप बाय स्टेप इसमें दिखाया गया है कैसे Adauri Aalu aur Baingan ka Sabji एकदम स्वादिष्ट बनता है। तो इसको अभी ढक के और तीन से चार मिनट तक पकाना है आलू, ताकि अच्छी तरह से उबल जाए और अदौरी जो हम लोग डाले हैं वो अच्छी तरह से गल जाए इसमें। तो अदौरी कोई कोई अदौरी होता है एकदम नरम होता है जो इसमें फूट के और मिल जाता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा हार्ड है, तो इसमें हम लोग पानी जब मिलाएंगे तो अच्छी तरह से हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे अदौरी मिला दिया हूँ और बाकी अदौरी और बाकी जो सब्ज़ी मिलाए हैं उन सबको एक साथ हम लोग भून लेंगे अभी। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी मिला दूंगा और पानी अंदाज से मिलाएं ताकि ये अच्छी तरह से उबल जाए। अगर ज़्यादा पानी आप डालेंगे तो फिर पानी जलाने में टाइम लगेगा। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक गिलास पानी डाला है और इसको अभी ढक के हम लोग तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। तो इसको ढक के मैंने तीन से चार मिनट तक पका लिया है। अब इसको देखते हैं आ, कितने अच्छी तरह से देखिए उबाल आ गया है और अच्छी से खुशबू आया है इसमें। तो अदौरी हमारे फूल गए हैं और आलू भी आराम से हो गए हैं। तो अब इसमें हम लोग धनिया से गार्निश कर देंगे। तो एक चेक कर लेता हूँ। तो अदौरी आराम से हो गया है और ये पूरा उबल गया है अच्छी तरह से। अब इसमें धनिया से हम लोग गार्निश करके और सब्ज़ी हमारे सर्व करने के लिए तैयार है। तो अगर आप हमारे वीडियो चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं आप ये सब्ज़ी चावल से खाना पसंद करते हैं या रोटी से खाना पसंद करते हैं। तो सब्ज़ी हमारे बनकर तैयार है। अब इसमें हम लोग धनिया से गार्निश कर देते हैं और इसको फिर सर्व कर देते हैं चावल के साथ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।